नमस्कार फ्रेंड्स, edushala में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, ये जो मैं बता रहा हूं ये इंपॉर्टेंट है, ये पूरा सुनिएगा। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग 69 बीपीएससी के लिए प्रीलिम्स का टेस्ट सीरीज देखेंगे और ये टेस्ट सीरीज दृष्टि आईएएस की है। इसके बारे में मुझे बताने की कुछ जरूरत नहीं है, आप सब जानते हैं, बेहतरीन है टेस्ट ये। फ्रेंड्स, आज के वीडियो को एक प्रयोगात्मक वीडियो के रूप में आप सबके समक्ष प्रस्तुत किया जा रहा है। इस वीडियो को मैं आपके सबके सामने लेके आ रहा हूं। अपनी तरफ से मैंने पूरी कोशिश की है कि बेहतरीन प्रस्तुति दी जाए और चारों विकल्पों की जितनी संभव व्याख्या हो सकती है, एक एक नहीं बल्कि जितनी जितनी व्याख्या हो सकती है संभव, जितना मैंने अ, सक्षम रूप से मैंने व्याख्या करने का प्रयास किया है और आपको बेहतर से बेहतर तरीके से प्रदान करने का मैंने कोशिश की है, पूरी कोशिश की है। फ्रेंड्स, ये प्रयोगात्मक है। अगर आप सबका रिस्पॉन्स रहेगा बेहतर तो पूरी डेढ़ सौ प्रश्नों की सीरीज ये आपको दी जाएगी। फ्रेंड्स, इसमें आप एक प्रश्न में चार विकल्प हैं, तो जितने भी व्याख्याएं हो सकती हैं उनकी कई कई फैक्ट्स जो कि आपकी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है वो सब आपको बताए जा रहे हैं। तो आप सोच सकते हैं कि एक प्रश्न में आपके कितने प्रश्न कंप्लीट हो रहे हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए हमें मेहनत लगती है, हमें जो है काफी रिसर्च करना होता है, फिर उसके बाद हम आपके सामने आ पाते हैं। फ्रेंड्स, फिर भी उसके बावजूद कुछ कमी अगर आपको दिख रही हो तो आप हमें सजेस्ट करें, हमें बताएं, आप सबका स्वागत है। और फ्रेंड्स, कमेंट करके ये जरूर बताइएगा कि ये सीरीज आगे कंटिन्यू रखी जाए या नहीं रखी जाए। पहला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे पूर्वी सीमा कहाँ स्थित है? तो सबसे पूर्वी सीमा आलमगीरपुर में है और ये उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में स्थित है और ये हिंडन नदी के तट पर है। साथ ही यज्ञदत्त शर्मा ने इसका उत्खनन किया था, ये भी ध्यान रखिएगा। तो यज्ञदत्त शर्मा। बात कर लें दाइमाबाद की, तो दाइमाबाद जो है ये महाराष्ट्र में स्थित है सबसे पहले तो। उसके बाद ये सबसे दक्षिणी पुरा स्थल है, हड़प्पा सभ्यता का सबसे दक्षिणी पुरा स्थल दाइमाबाद ही है और यह जो है स्थल वो गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। रोपड़ की बात करें तो रोपड़ पंजाब में है और ये सतलज नदी के तट पर है और इसके उत्खननकर्ता जो है वो भी यज्ञदत्त शर्मा ही हैं। तो ध्यान रखिएगा, यज्ञदत्त शर्मा आलमगीरपुर और मे और रोपड़ दोनों का उत्खनन करते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे महात्मा गांधी का प्रथम सविनय अवज्ञा आंदोलन माना जाता है? तो ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, चंपारण सत्याग्रह को गांधी जी का प्रथम जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन माना जाता है। तो इसको देखें तो ये 1917 में हुआ था। रामचंद्र शुक्ल के बुलावे पे गांधी जी वहां पे गए थे। और साथ ही यह भी देखें तो कि कौन दो लोग थे जो इनके साथ गए थे, तो राजेंद्र प्रसाद और अनुग्रह नारायण इनके मुख्य सहयोगी थे।
कुछ अन्य तथ्य देख लें तो खेड़ा सत्याग्रह देख लीजिए। खेड़ा सत्याग्रह यह 21 जून 1918 में हुआ। अच्छा ध्यान रखिएगा, अहमदाबाद मिल हड़ताल और खेड़ा सत्याग्रह कई बार जब क्रम में लगाने को दे देता है तो कंफ्यूजन होती है, क्योंकि ये दोनों ही 1918 में हुए थे। तो ध्यान रखिएगा, सबसे पहले चीज तो अहमदाबाद मिल हड़ताल जो है ये पहले होगी, ये मार्च 1918 में होगी, ये ध्यान रखिएगा। दूसरी बात, खेड़ा सत्याग्रह ये जून में होगा, ठीक है। तो पहला मार्च अहमदाबाद मिल हड़ताल होगा मार्च में, और जून में खेड़ा सत्याग्रह होगा, और दोनों 18 में होंगे। 21 जून को खेड़ा सत्याग्रह हुआ। कब हुआ? 21 जून को खेड़ा सत्याग्रह हुआ। और इससे संबंधित कुछ तथ्य देख लीजिए कि यह कर संग्रह के खिलाफ जो है किसान आंदोलन था, खेड़ा सत्याग्रह, ध्यान रखिएगा। और इसके नेतृत्वकर्ता जो थे वो गांधी जी थे, ये तो आपको पता ही है। अहमदाबाद मिल हड़ताल देख लीजिए तो मार्च 1918 में हुआ था, मार्च 1918 में हुआ था। और यह जो था ये सूती कपड़ा मिल मजदूरों के द्वारा किया गया था। ध्यान रखिएगा, सूती कपड़ा मिल मजदूर थे ये, और इस आंदोलन का नेतृत्व भी गांधी जी ने किया था, और यह कुल 21 दिन तक चला था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस लिपि का प्रयोग जेम्स प्रिंसेप द्वारा सबसे प्राचीन शिलालेखों में किया था? तो इसमें देखें तो ध्यान रखिएगा, कुल मिला के सबसे पहला इसमें फैक्ट, इसका आंसर तो देखिए क्या हो जाएगा। सबसे पहले इसका आंसर देख लीजिए, डी हो जाएगा, एक से अधिक। क्यों? क्योंकि ब्राह्मी और खरोष्टी ये तीनों हो जाएंगे, सॉरी दोनों हो जाएंगे, ब्राह्मी और खरोष्टी। और कुल मिला के तीन हैं, कौन कौन सी हैं? और एक तो ब्राह्मी दिखी रही है, दूसरी खरोष्टी है, और तीसरी एक हो जाएगी ग्रीक, और एक और शामिल कर लें तो अरेमाइक। कुल चार प्रकार के हो जाएंगे, ब्राह्मी, खरोष्टी और ग्रीक अरेमाइक। ये जेम्स प्रिंसेप जो है ये प्रथम ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने अभिषेक जो है अशोक के शिलालेखों को पढ़ा था। तो इन्होंने कुल चार प्राचीन लिपियों का जो है कूटन किया था, या विकूटन कह लीजिए किया था। तो ये चारों कौन कौन सी हैं आपको बता दिया गया, ब्राह्मणी, खरोष्टी और ग्रीक अरेमाइक। अब इन चारों के बारे में थोड़ा थोड़ा जानकारी हम लोग देख लेते हैं। ब्राह्मी लिपि देखेंगे तो ब्राह्मी लिपि जो है वो पूरे भारत में, भारत में ब्राह्मी लिपि में शिलाभिलेख मिले हैं, अशोक के शिलाभिलेख। और जो है इसमें खरोष्टी की बात करें तो खरोष्टी जो है ये शहबाजगढ़ी मनसेहरा से मिला है। तो ध्यान रखिएगा, शहबाजगढ़ी और मनसेहरा से जो है खरोष्टी लिपि के अवशेष मिले हैं या शिलाभिलेख मिले हैं। साथ ही खरोष्टी लिपि की एक और विशेषता है, वो ये है कि यह दाएं से बाएं लिखी जाती है। ध्यान रखिएगा, बीपीएससी में पूछा हुआ प्रश्न है ये, दाएं से बाएं लिखी जाती है खरोष्टी लिपि। और ग्रीक अरेमाइक की बात कर लें तो ग्रीक और अरेमाइक जो है ये अफगानिस्तान में पाई गई है। ठीक, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से किसे वर्ष 2021 के लिए सरस्वती सम्मान प्रदान किया गया है? तो सरस्वती सम्मान रामदरस मिश्रा जी को सम्मानित किया गया दिया है, रामदरस मिश्रा को। पशुओं को पालतू बनाने की शुरुआत किस काल में हुई? तो पशुओं को पालतू बनाने की शुरुआत जो है वो मध्य पाषाण काल में हुई थी। कब हुई थी? मध्य पाषाण काल में। और इसमें विशेषता ध्यान रखिए कि सर्वप्रथम मध्य पाषाण काल का जो है नामकरण किसने किया, या यूं कहिए कि सर्वप्रथम महा नवपाषाण काल का अवशेष किसने प्राप्त किया, तो इनका नाम है C L Carlile. C L Carlile ये प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने मध्य पाषाण काल के अवशेष प्राप्त किए। अब देखिए पूरा पाषाण काल के बारे में, तो जो आग का आविष्कार है वो पूरा पाषाण काल में माना जाता है। नवपाषाण काल की बात कर लें तो नवपाषाण काल में सबसे पहले तो आप ये समझिए कि स्थायी जीवन का ही खोज हुआ, स्थायी जीवन हो गया, पहिए का आविष्कार हो गया, कृषि का आविष्कार हो गया, जौ का आविष्कार हो गया, गेहूं का। अच्छा ध्यान रखिएगा, गेहूं जो है ये प्राचीन फसल है, जो कि मतलब फसल का अर्थ यह है कि गेहूं एक ऐसी फसल है जो मानव द्वारा सर्वप्रथम बोई गई, ठीक है। तो गेहूं प्राचीन फसल है, लेकिन ध्यान रखिएगा सबसे सर्वप्रथम उपभोग की गई फसल गेहूं नहीं है, मानव द्वारा सर्वप्रथम उपभोग की गई फसल चावल है, ठीक। कृषि कर्म किसका किया? तो कृषि कर्म जो है गेहूं का किया, और उपभोग किसका किया सर्वप्रथम? तो चावल का किया, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट है संस्कृत, एक सेकेंड, संस्कृत निम्नलिखित में से किस भाषा समूह से संबंधित है? तो संस्कृत जानते ही हैं आप, इंडो यूरोपियन भाषा समूह से संबंधित है, इसमें कुछ खास है नहीं। द्रविड़ में जानते ही हैं, तमिल बोली जाती है। और अब चलिए सूचियां हैं दी हुई हैं, सूचियों को मिला लेते हैं। इसमें हड़प्पा, हड़प्पा सभ्यता की या हड़प्पा की खोज किसने की थी? तो दयाराम साहनी ने की थी। हड़प्पा की खोज दयाराम साहनी ने कब की थी? 1921 में की थी, 1921 में की थी। और हड़प्पा ये जो है ये रावी नदी के तट पर है, ध्यान रखिएगा, रावी नदी के तट पर। और मोहनजोदड़ो की बात करें तो ये राखल दास बनर्जी या आर डी बनर्जी इनको कहते हैं, तो ध्यान रखिएगा राखल दास बनर्जी ने 1922 में इसकी खोज की थी और ये जो है सिंध नदी के तट पर है। लोथल की बात कर लें तो लोथल की बात करेंगे तो देखेंगे एस आर राव, इन्होंने लोथल की खोज की थी और उन्नीस सौ चौवन में की थी। कब की थी? उन्नीस सौ चौवन में। और लोथल जो है वो भोगवा नदी के तट पर है। किस पे है? भोगवा नदी के तट पर है। धौलावीरा की बात करें तो धौलावीरा का खोज जेपी जोशी और आर एस बिष्ट ने की थी। किसने की थी? धौलावीरा की खोज जेपी जोशी और आर एस बिष्ट ने संयुक्त रूप से की थी। तो ध्यान रखिएगा धौलावीरा लूनी नदी के तट पर है। किसमें है? लूनी नदी के तट पर। और इसका आविष्कार जेपी जोशी ने सर्वप्रथम उन्नीस सौ सड़सठ में, आविष्कार मतलब खून, खोज या उत्खनन जो है उन्नीस सौ सड़सठ में जेपी जोशी ने किया था, ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा मध्य पाषाण स्थल बिहार में स्थित है? तो बिहार में जानते ही हैं कौन सा है, ऑप्शन ए सही होगा, पैसरा। पैसरा ये बिहार में स्थित है। बाकी लंघनाज, लंघनाज तो आप जानते ही हैं गुजरात के मेहसाणा जिले में है। और दमदमा की बात कर लें तो दमदमा यूपी में है, आप जानते हैं यूपीगढ़ का एक जिला है प्रतापगढ़, वहां पे ये स्थित है दमदमा। और प्रतापगढ़ की खासियत तो आप जानते ही हैं, 21 नर कंकाल भी मिले हैं दमदमा से, ध्यान रखिएगा दमदमा की विशेषता जब भी पूछेगा, 21 नर कंकाल दमदमा से मिले हैं। यहाँ पे युग्म समाधि के भी साक्ष्य मिले हैं, ध्यान रखिएगा। और सिर्फ युग्म ही नहीं बल्कि यहाँ पे समूह समाधि के भी साक्ष्य मिले हैं। ताम्रपाषाणकालीन उत्तर भारत में मृदभांडों की कौन सी शैली प्रचलित थी? तो मृदभांडों की कौन सी शैली प्रचलित थी? तो इसमें देख लीजिए, गेरुए रंग के मृदभांड, गेरुए रंग के मृदभांड ये ताम्र पाषाणकालीन शैली के अंतर्गत विकसित थे या प्रचलित थे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी मैथिली साहित्य की प्राचीनतम कृति है? तो मैथिली साहित्य की प्राचीनतम कृति जो है उसका नाम है वर्ण रत्नाकर, ऑप्शन ए वर्ण रत्नाकर। नेक्स्ट है, अच्छा इसका ये भी ध्यान रखिएगा कि इसको लिखा किसने था, तो इसका वर्ण रत्नाकर के रच, रचनाकार जो हैं वो हैं ज्योतिरीश्वर ठाकुर। क्या नाम है? ज्योतिरीश्वर ठाकुर। नेक्स्ट प्रश्न है, पूर्व समय में आरंभ, पूर्व समय से आरंभ करते हुए भारतीय इतिहास की निम्नलिखित घटनाओं को सही कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो चलिए कर लेते हैं। तो सबसे पहले आप देखिए, इसको पकड़ने का प्रयास करिए, तो कॉर्नवालिस आएगा और स्थायी बंदोबस्त लागू करेगा, उसके बाद ही तो बंदोबस्त होगा, उससे पहले कोई स्थायी बंदोबस्त ये तो था नहीं, आप जान ही रहे थे, पहले 10 साल, फिर 5 साल, फिर एक एक साल कर दिया गया था। तो जब कॉर्नवालिस आया तो स्थायी बंदोबस्त लागू हुआ उन्नीस सौ, सॉरी, सत्रह सौ तिरानवे में। कब? सत्रह सौ तिरानवे में सर्वप्रथम स्थायी बंदोबस्त लागू किया गया। उस, उसके बाद फिर जो है 1818 में सर्वप्रथम दक्कन में राजस्व बंदोबस्त लागू होगा। कब होगा? 1818 में। और संथाल विद्रोह जानते ही हैं आप, पचपन छप्पन में हुआ था, अठारह सौ पचपन छप्पन में। अठारह सौ क्रांति, अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उससे जस्ट पहले, और कई बार पूछा हुआ प्रश्न है ये कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले कौन सा विद्रोह हुआ था, तो ध्यान रखिएगा संथाल विद्रोह हुआ था। तो ये पचपन छप्पन हो जाएगा। और किसी मूल्य में गिरावट की बात कर लेंगे तो ये 1820 हो जाएगा। कब हो जाएगा? 1820। 1820 में हो गया कृषि मूल्य गिरावट, और 1855 और छप्पन में हो गया संथाल विद्रोह, सत्रह सौ तिरानवे में हो गया स्थायी बंदोबस्त, और 1818 में हो गया जो डेक्कन में पहला राजस्व बंदोबस्त। तो आप क्रम में इसको लगा सकते हैं, इजीली लगा लेंगे। सबसे पहले बंगाल कर लीजिए, फिर उसके बाद 1818 वाला बॉम्बे वाला कर लीजिए, फिर चौथा कर लीजिए और लास्ट में संथाल विद्रोह कर दीजिए। ऑप्शन में देख लीजिए कौन सा है, तीसरा बी हो जाएगा सही। ठीक, नेक्स्ट, और इससे कुछ और जानकारी अगर आप चाहते हैं तो देख लीजिए कि ये ध्यान रखिए कि ये संथाल विद्रोह आप जानते ही हैं, चार भाई थे, सिंधु जो है, सिद्धू, कानू, चांद, भैरव, इन चारों ने किया था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। भारतीय वस्त्र के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो विचार कर लेते हैं। सबसे पहला है, सिर्ज एक छापेदार सूती वस्त्र है। बिल्कुल सही है, सिंध जो है एक छापेदार सूती वस्त्र है। बंडाना, बंडाना शब्द का इस्तेमाल गर्दन अथवा सिर पर पहनने वाले चटक रंग के छापेदार गुल्लूबंद के लिए किया जाता था। बिल्कुल ये भी सही है। तीसरा स्टेटमेंट है कि भारत में पहली सूती मिल वर्ष अठारह में बंबई में कटाई मिल के रूप में स्थापित हुई थी, ये भी सही है। तो कुल मिला के ये तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं, तो इस हिसाब से आंसर इसका डी सही हो जाएगा, एक से अधिक डी। नेक्स्ट है प्रतिहार शासक, प्रतिहार शासक महिपाल प्रथम था। देखिए स्टार्टिंग में इधर एंशिएंट और मेडोल के प्रश्न है, उधर मॉडर्न के हैं, मतलब ये पूरा इतिहास का ही सेट है। तो इतिहास के तीनों सेक्शन से, क्योंकि अब बीपीएससी जो है बहुत डायनेमिक हो गया है, आप देख ही रहे हैं, पहले के पैटर्न पे नहीं रहा। और पूरी पूरी ये उम्मीद है कि ये उनहत्तरवीं जो एग्जाम होने जा रहा है इसमें कुछ और हमें प्रश्न में स्टैंडर्ड देखने को मिलेगा। पिछली बार भी आपने देखा कि एंशिएंट हिस्ट्री पे काफ़ी फोकस किया था उसने, तो ये आपका कर्तव्य है कि आप इतिहास के पूरे सेक्शन को अच्छे से तैयार करके जाएं। इतिहास और साइंस और current अफेयर, ये तीनों सेक्शन को एकदम बेहतरीन तरीके से तैयार करके जाएं, यही मेरी सलाह है आपको। नेक्स्ट है प्रतिहार शासक महिपाल प्रथम था, क्या था बताना है स्टेटमेंट में कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो इसमें देखिएगा, पहला स्टेटमेंट है राजवंश का प्रथम शासक था प्रतिहार शासक महिपाल, तो ये तो गलत है। क्यों? क्योंकि प्रथम जो शासक था इसका, जो प्रथम प्रमुख शासक बोलते हैं, वो नागभट्ट प्रथम था, ये तो था नहीं, तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे नागभट्ट होता तो सही हो जाता। दूसरा है उसने गद्दी तो हासिल की परंतु राष्ट्रकूटों ने उसे पराजित कर दिया, ये सही है, बिल्कुल सही है। तीसरा है भांडी और भट्टी वंश को पराजित करने में सफल रहा महिपाल, नहीं ये गलत है, महिपाल नहीं बल्कि वत्सराज ने किया था। किसने किया था? वत्सराज ने, ठीक है। नेक्स्ट चलिए अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से किस क्रिकेट टीम ने वर्ष 2022 का रणजी ट्रॉफी फाइनल जीता है? तो रणजी ट्रॉफी आप जान ही रहे हैं, मध्य प्रदेश जीता है इस बार, ऑप्शन बी सही हो जाएगा, मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? तो अर्थशास्त्र के लेखक जो हैं वो चाणक्य हैं, आप जानते ही हैं, ऑप्शन सी सही होगा, चाणक्य। इनको विष्णुगुप्त भी कहते हैं और मौर्य वंश की स्थापना में इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है, आप जानते ही हैं। पाणिनि की बात करें तो पाणिनि जो है ये संस्कृत भाषा के महान या प्रकांड विद्वान हैं, जानते ही हैं, और इन्होंने संस्कृत का इनको सबसे बड़ा व्याकरणाचार्य कहा जाता है, ठीक है, या यूँ कहिए माना जाता है सबसे बड़ा व्याकरणाचार्य संस्कृत भाषा का। पतंजलि की बात कर लें तो पतंजलि ने योग दर्शन का प्रतिपादन किया था। क्या किया? योग दर्शन का प्रतिपादन पतंजलि ने किया और साथ ही इन्होंने महाभाष्य शास्त्र की रचना भी की है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है अभिधम्म पिटक संबंधित है। अभिधम्म पिटक देखिए ये क्या है, तो ये बुद्ध के दर्शन से जुड़े विषयों से संबंधित है। तो अभिधम्म पिटक जो हो जाएगा ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ऑप्शन बी सही हो जाएगा, दर्शन से जुड़े विषयों से ये संबंधित है। असल में कुल तीन बुद्ध के जो उपदेश हैं उनको तीन पिटकों में संकलित किया गया, एक सुत्त पिटक, दूसरा विनय पिटक और तीसरा अभिधम्म पिटक। तो सुत्त पिटक में बुद्ध की शिक्षा संबंधित उपदेश को संकलित किया गया, बुद्ध की शिक्षा संबंधित उपदेश को सुत्त पिटक में संकलित किया गया और संघ के नियम संबंधित जो बुद्ध के उपदेश रहे वो विनय पिटक में किया गया। ठीक है, विनय पिटक में संघ के नियम, सुत्त पिटक में शिक्षा और अभिधम्म पिटक में दर्शन से संबंधित नियमों का जो है उल्लेख किया गया है। ठीक है, तीनों हो गए। बुद्ध के उपदेश देखें तो बुद्ध के उपदेश या बता ही दिया गया, तीनों संकलित है। ठीक, नेक्स्ट है रैयतवाड़ी प्रणाली किसके द्वारा प्रारंभ की गई थी? तो रैयतवाड़ी जो प्रणाली है वे थॉमस मुनरो और कैप्टन रीड के द्वारा की गई थी। ये ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ऑप्शन डी थॉमस मुनरो और कैप्टन रीड, इन दोनों के द्वारा की गई, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। महालवाड़ी की बात करें तो उस महालवाड़ी की प्रारंभ हाल्ट मैकेंजी ने किया था। किसने किया था? हाल्ट मैकेंजी, ये महालवाड़ी का किया था। ठीक है, निम्नलिखित में से किसने मार्सेई में यंग इटली एक भूमिगत समाज की स्थापना की थी? तो देखिए यंग इटली एक भूमिगत समाज की स्थापना ये मेजनी ने की थी, जिसको हम आप मेजनी कहते हैं। इनका पूरा नाम है ऑप्शन सी जूसेपे मैसिनी, अर्थात मेजनी शॉर्ट फॉर्म। निम्नलिखित सूची वन को सूची टू में सुमेलित करना है, चलिए कर लेते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन, ये जानते ही हैं, सविनय अवज्ञा आंदोलन 1920 में हुआ और सॉरी ये तो गड़बड़ बोल दिया ना, उल्टा बोल दिया। सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में हुआ, असहयोग आंदोलन 1920 में हुआ और खिलाफत आंदोलन जो है वो 1919 में हुआ था। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में हुआ था। ठीक है, तो सुमेलित हो गया और इस सब के जो है नेतृत्वकर्ता गांधी जी ही रहे हैं, जानते ही हैं। हाँ, खिलाफत आंदोलन के नेता अलग थे, तो उनको कमेंट करके आपको बताना है कि खिलाफत आंदोलन जो कि 1919 में हुआ, जो तुर्की के फेवर में हुआ था, उसके भारत में नेतृत्वकर्ता कौन थे। चलिए, गांधी मत बोलिएगा। निम्नलिखित में से कौन से दार्शनिक भौतिकवादी चिंतन में विश्वास करते हैं? तो देखिए, ऐसे कौन से दार्शनिक थे जो भौतिकवादी चिंतन में विश्वास करते थे, वही बताना है। तो देखिए, चार्वाक, चार्वाक ये तो पूरे तरीके से भौतिकवादी हैं, यावेत जीवेत सुखम जीवेत जानते ही हैं, और साथ ही में अजीत केस कमलनयन ये भी भौतिकवादी हैं। गौतम बुद्ध की बात करें, मतलब बौद्ध धर्म के बारे में सोचिए, क्या वो भौतिकवादी है? तो बौद्ध धर्म कहेगा कि नहीं, हम भौतिकवादी नहीं है। क्यों? साक्ष्य कैसे मिलेगा? तो साक्ष्य ऐसे मिलेगा, भौतिकवादी वो होगा जो इहलोक पे विश्वास करेगा। इहलोक मतलब जिस लोक में हम हैं यही है, इससे बाहर कोई लोक नहीं है। यह भौतिकवादी। वो कहेगा यही खा लो जो खाना है, घी ले लो उधार में और पी लो, क्योंकि और कोई दुनिया नहीं है। ये भौतिकवाद है। बुद्ध चूंकि पुनर्जन्म को मानते हैं, वो पुनर्जन्म को मानते हैं, इसलिए इसको भौतिकवादी कहना उचित नहीं होगा। ठीक, नेक्स्ट है, बिंबिसार के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य हैं? तो बिंबिसार के संबंध में कौन सा कथन सत्य है देखना है, तो चलिए देखते हैं। तो पहला कथन है यह बुद्ध के समकालीन थे, बिल्कुल सही है, बुद्ध के समकालीन तो थे ही। दूसरा है कौशल के शासन शासक की बहन से विवाह, कौशल के शासक की बहन से विवाह उपरांत उसे दहेज के रूप में काशी प्राप्त हुआ था, बिल्कुल प्राप्त हुआ था। ये दोनों स्टेटमेंट पूरी तरीके से सही है। तीसरा है उसे अवंती पर अधिकार कर लिया, नहीं नहीं नहीं, अवंती पे अधिकार नहीं किया था, बल्कि अवंती से मैत्रीपूर्ण संबंध था, ठीक है। और यहाँ पे देखिए उल्टा दिया है, अंग पर उन्होंने अधिकार किया था, ये सही है। अंग पर अधिकार किया बिंबिसार ने और अवंती के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध स्थापित किया था। तो ये दोनों स्टेटमेंट गलत हो गए, ये दोनों स्टेटमेंट सही, मतलब एक दो सही है, ऑप्शन डी, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने दिल्ली सल्तनत की इक्ता प्रणाली के समान नायक प्रणाली को अपनाया? तो नायक प्रणाली को किसने अपनाया? देखिए, तो नायक प्रणाली को सारी ने अपनाया, सबने अपनाया, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ऑप्शन डी। अब ये नायकर व्यवस्था आगे आप पढ़ेंगे भी डिटेल में, अगर आपको जानकारी है तो कमेंट करके बताइए कि ये जो नायक व्यवस्था यही नायकर व्यवस्था के रूप में किस राज्य में विकसित थी, किस कहां पे नायकर व्यवस्था कहते थे हम लोग, ये बताइएगा आप कमेंट करके। नेक्स्ट है पूसा बहार, पूसा बसंती, पूसा नारंगी, ये जो है ये क्या है? तो ये जो है वो गेंदे के फूल की एक किस्म है, ऑप्शन बी। पूसा बहार, पूसा बसंती, पूसा नारंगी, ये गेंदे की किस्म की एक फूल है। ऋग्वेद में निम्नलिखित में से किस देवता का सर्वाधिक बार उल्लेख हुआ है? तो सर्वाधिक बार उल्लेख जानते ही हैं आप, इंद्र का हुआ है। और ये इंद्र ही थे जो ऋग्वेद में सर्व महत्वपूर्ण नेता जो है देवता थे, सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता इंद्र ही थे। ये अग्नि जो है इनको हमेशा ही मध्यस्थ देवता माना गया है, ऋग्वेद में भी मध्यस्थ का देवता माना गया है।
सूर्य, सूर्य को अंधकार को दूर करने वाला माना गया है ऋग्वेद में, और वरुण को जल का देवता या ऋत्य माना गया है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस देश में आरिकल अवस्थी लिपि पाई जाती है? तो ये चाइना में पाई जाती है, है ना। आरिकल अस्थि लिपि ये चाइना में पाई जाती है, ऑप्शन बी सही होगा। सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है, तो चलिए करते हैं। तो देखिए सबसे पहले कह रहा है मोठ मस्जिद, तो मोठ मस्जिद जो है किसने बनाया था? तो ये बनाया था वजीर मियां भुइया। और ये वजीर, वजीर मियां भुइया था कौन? तो ध्यान रखिएगा सिकंदर लोदी का वजीर था ये। ये जो है वजीर मियां भुइया जो, ये सिकंदर लोदी का वजीर था। और कुवत उल इस्लाम मस्जिद इसको जो है कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनाया, ये जानते ही हैं आप। जमाली कलाम मस्जिद ये शेख अल फजल अल्लाह ने बनाया। और बेगमपुरी मस्जिद ये मोहम्मद तुगलक ने बनाया था। तो इस तरीके से ऑप्शन सी हाँ ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, ए। नेक्स्ट है सूची वन को सूची टू से फिर से मिलाना है, तो चलिए मिलाते हैं सूची वन को सूची टू से। तो पहला प्रश्न है, ओ सॉरी, चावल है, तो चावल को जानते ही कोल्डिहवा से पाया गया है सबसे प्रथम साक्ष्य। गेहूं का मेहरगढ़ से पाया गया है। मसूर का ध्यान रखिएगा यहीं से कलाकारी, ये तो आपको पता ही था, चावल का कोल्डिहवा, गेहूं का मेहरगढ़। मसूर का ये बुर्जहोम है, ध्यान रखिएगा बुर्जहोम से गर्तावास के भी साक्ष्य पाए गए हैं। तो बुर्जहोम से गर्तावास ये बीपीएससी का पूछा हुआ प्रश्न है। तो गर्तावास भी और मसूर के भी साक्ष्य कहां से मिले हैं? बुर्जहोम से मिले हैं। बाजरा इस बार इंपॉर्टेंट है, बाजरा इस बार इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान रखिएगा हल्लूर से बाजरा के साक्ष्य मिलते हैं, हल्लूर से, ठीक है। अब कमेंट करके बताइए कि हल्लूर वर्तमान में कहां स्थित है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, सहायक संधि किसके द्वारा प्रारंभ की गई थी? तो सहायक संधि वैसे देखें तो वैसे तो डुप्ले के द्वारा प्रारंभ की गई थी, लेकिन यहां देखेंगे ऑप्शन के आधार पे तो लॉर्ड वेलेजली द्वारा प्रारंभ की गई थी। लॉर्ड वेलेजली सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? डुप्ले ने किया था, आप जानते ही हैं, है ना। लेकिन फिर भी माना किसको जाता है? वेलेजली को ही माना जाता है। एग्जाम में अगर आपको पूछेगा तो आप वेलेजली ही मारिएगा, ठीक। बाकी दक्षिण भारत में सर्वप्रथम प्रयोग सहायक संधि का आप जानते हैं उसी ने किया था, डुप्ले ने किया था। निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता स्थल रावी नदी के तट पर है? अभी उधर हमने बताया था आपको, रावी नदी के तट पर हड़प्पा है। हड़प्पा सभ्यता जो है वो रावी नदी के तट पर स्थित है। और इसकी खोज किसने की थी? दयाराम साहनी ने। कब की थी? 1920 में की थी। और ये पाकिस्तान में स्थित है, आप जानते ही हैं। मोहनजोदड़ो की बात कर लें तो मोहनजोदड़ो जो है ना, ये सिंध नदी के तट पर है। किस पे है मोहनजोदड़ो? ये सिंध नदी के तट पर है। अच्छा, ये रावी वाला आपको बता दिया ना, हड़प्पा आंसर है।
ठीक है। मोहनजोदड़ो की बात करें तो ये सिंधु नदी के तट पर है। और एक चीज ध्यान रखिएगा, मोहनजोदड़ो को मृतकों का टीला कहा जाता है, ठीक है, और पाकिस्तान के सिंध प्रांत में यह अवस्थित है। बनवाली की बात करें तो बंद बनवाली जो है ये रंगोई नदी के तट पर है। कहाँ है? रंगोई नदी के तट पर है, हरियाणा में। और इसकी खोज किसने किया था? तो रविंद्र सिंह बिष्ट ने इसकी खोज की थी। बनवाली की खोज रविंद्र सिंह बिष्ट ने की थी। नेक्स्ट देखेंगे, निम्नलिखित में से शक संवत का संस्थापक कौन था? तो शक संवत का संस्थापक आप जानते ही हैं, कनिष्क था। कौन था? कनिष्क। और कनिष्क जो है इसकी राजधानी क्या थी? तो कनिष्क की राजधानी पुरुषपुर थी। क्या थी? पुरुषपुर, ध्यान रखिएगा। समुद्रगुप्त के बारे में देख लीजिए। समुद्रगुप्त जो है ये चंद्रगुप्त प्रथम के उत्तराधिकारी थे और चंद्रगुप्त द्वितीय के पिता थे। मतलब बाप बेटे दोनों का नाम चंद्रगुप्त था। समुद्रगुप्त के बाप बेटे दोनों का नाम चंद्रगुप्त था। अंतर इतना था कि एक के आगे प्रथम और दूसरे के आगे द्वितीय लगा था। और देखिए ये विष्णुगुप्त जो है ना, ये विष्णु के उपा, उपासक है और एक मुद्रा में बीड़ा बजाती हुई इनके चित्र का चित्रांकन किया गया है, ठीक। और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित स्थलों में से किस एक में तीन पाषाण कालों में होने वाले परिवर्तन का दर्शन होता है? तो ऐसा कौन सा स्थल है जहां पे तीनों पाषाण काल के परिवर्तन परिलक्षित होते हैं? तो वो स्थल है चापानी मांडो। तो ध्यान रखिएगा, चौपानी मांडो जो है ये एक ऐसा स्थल है जहां पे पाषाण काल के तीनों कालों के अवशेष प्राप्त होते हैं। और इसके विषय में अगर देखें तो ये उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में स्थित है। कहाँ है? उत्तर प्रदेश के प्रयागराज, जिसको पहले इलाहाबाद कहते थे, स्थित है। और ये बेलन घाटी में स्थित है। कहाँ है? बेलन घाटी में, ठीक। प्रयागराज और मिर्जापुर का बॉर्डर आप जानते ही होंगे, वहीं पे है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से महाजनपद अधिनायकवादी प्रकृति के थे? अधिनायकवादी मतलब डिक्टेटरशिप। तो आप जानते ही हैं ये कौन से राज थे जो अधिनायकवादी थे। तो जस्ट मिनट, तो इसकी बात देखें कि कौन थे, तो ये कंबोज और गांधार, ये दोनों अधिनायकवादी थे, ठीक है। और राजधानी इसमें देख लें तो मल्ल, मल्ल जो थी ये कुशावती इसकी राजधानी, कंबोज हाटक, गांधार, गांधार जो है ये तक्षशिला, और वज्जी ये वैशालियों की राजधानी थी। तो आपने देखा राजतंत्र देखिए, राजतंत्र कंबोज और गांधार बताया हमने, राजतंत्र मतलब अधिनायकवाद, कंबोज और हाटक बताया। और बाकी ये वज्जी है, वज्जी है, कुशावती है, ये यहाँ पे ये राजतंत्र, लोकतंत्र था, ठीक है। बाकी इन दोनों में राजतंत्र आप कह सकते हैं।
राजतंत्र का अर्थ ही अधिनायकवाद है असल में, उसका मतलब ही डिक्टेटरशिप है। उपनिषदों में संवाद है, उपनिषदों में किसका संवाद है? तो इसमें छात्र और शिक्षक के मध्य संवाद है, ठीक है। और हिंदी, हिंदू धर्म धार्मिक ग्रंथ है ये उपनिषद, जानते ही हैं आप। निम्नलिखित गुप्त शासकों में से किसने नालंदा विश्वविद्यालय की नींव रखी थी? तो ये कुमार गुप्त थे। कौन थे? कुमार गुप्त। ऑप्शन ए हो जाएगा कुमार गुप्त, जिन्होंने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। कब की थी? 415 से 455 तक इनका कार्यकाल रहा है, उसी दौरान ये किए थे। और ये जो है स्कंदगुप्त के बारे में देख लें तो गिरनार पर्वत पर स्कंदगुप्त ने गिरनार पर्वत पर सुदर्शन झील का पुनरुद्धार किया था। ये बीपीएससी का पूछा हुआ प्रश्न है। गिरनार पर्वत पर सुदर्शन झील का पुनरुद्धार किया था। समुद्रगुप्त के बारे में देख लें तो समुद्रगुप्त तो जानते ही हैं, चंद्रगुप्त प्रथम के उत्तराधिकारी थे। साथ ही इनके दरबारी कवि जो थे चंद्रगुप्त के, उनका नाम हरिसेन था। ध्यान रखिएगा, बहुत बार पूछा गया है, बारंबार पूछा गया है, हरिसेन जो थे वो समुद्रगुप्त के दरबार से संबंधित हैं, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर अशोक के शिलालेख, निम्नलिखित में से किस स्थान पर अशोक के शिलालेख प्राप्त नहीं हुए हैं? तो अभिषेक कहाँ पे प्राप्त नहीं हुए हैं शिलालेख अशोक के? तो वह है गिरनार। गिरनार से प्राप्त नहीं हुए हैं। असल में कुल सात शिलालेख प्राप्त हुए हैं, जिनमें से सात, ये स्तंभ शिलालेख की बात हो रही है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। सात स्तंभ शिलालेख प्राप्त हुए हैं, जिनमें से पहला है, मतलब सब सर्वप्रथम वही पाया गया था, दिल्ली और मेरठ में जानते हैं, दिल्ली में टोपरा में और मेरठ में पाया गया था। दूसरा और तीसरा कौशाम्बी में, चौथा रामपुरवा में, पांचवा कांधार में, छठवां लौरिया नंदनगढ़ और सातवां लौरिया अरेराज। लौरिया नंदनगढ़ और लौरिया अरेराज ये तो जानते ही हैं आप, बिहार में प्राचीन इतिहास पढ़ा ही होगा आपने। तो कुल सात स्थान में प्राप्त हुए हैं और ये गिरनार से प्राप्त नहीं हुआ है। नेक्स्ट है, प्रार्थना समाज बंबई में किसके द्वारा स्थापित की गई थी? तो प्रार्थना समाज की स्थापना जो है वो आत्माराम पांडुरंग के द्वारा की गई थी। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, आत्माराम पांडुरंग। और एमजी रानाडे के बारे में देखना चाहें आप तो इनके द्वारा इंडियन नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस की स्थापना की गई थी, ठीक है, इंडियन नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस की स्थापना की गई थी और आरसी भंडारकर ने इस, इनका योगदान दिया था, मतलब इसमें सहायता की थी इंडियन नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस की स्थापना में, ठीक। नेक्स्ट है, सूची वन को सूची टू से फिर से मिलाना है, तो चलिए फिर से मिलाते हैं। पहला राख के चिन्ह देखेंगे तो राख के चिन्ह जो हैं वो कर्नूल से मिले हैं। कहां से मिले हैं? एक सेकंड बड़ा कर लें।
तो राख के चिन्ह जो है वो करनूल से मिलते हैं। कहां से? कर, एक सेकंड, करनूल से मिलते हैं, ठीक है। दूसरा है पत्थर के औजार, तो पत्थर के औजार जो है जो उन्नत किस्म के हैं वो हुसंगी से मिले। कहां से? हुसंगी से। और शुतुरमुर्ग के अंडे पर कवच जो है वो पटने से मिला। कहां से मिला? पटने से। और जुते हुए खेत तो जानते ही हैं आप कालीबंगन से। साथ ही में एक प्रश्न और होता है, टेरो टेराकोटा से मिट्टी के हल में, टेराकोटा से हल की कलाकृति कहां प्राप्त हुई है? ध्यान रखिएगा, बीपीएससी में पूछा गया है, कमेंट करके आप बताइएगा, ठीक है। बनवाली या ऐसा कुछ है, बताइएगा जरूर कमेंट करके। निम्नलिखित में से कौन से कथन हम्पी के संबंध में सही नहीं है? तो चलिए देखते हैं। हम्पी कृष्णा और तुंगभद्रा बेसिन में स्थित है, बिल्कुल सही है। महानवमी हम महानवमी उत्सव हम्पी में मनाए जाने वाले सबसे महत्वपूर्ण त्योहारों में से एक था, बिल्कुल सही है। विजय विट्ठल मंदिर का निर्माण पंद्रहवीं शताब्दी में राजा देवराय प्रथम ने करवाया था। नहीं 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 नहीं, ये गलत है। क्यों? क्योंकि देवराय प्रथम नहीं थे, वो देवराय द्वितीय थे, ठीक है। तो विजय विट्ठल मंदिर का निर्माण पंद्रहवीं सदी में राजा देवराय द्वितीय ने करवाया था। किसने करवाया? देवराय द्वितीय ने करवाया था। नेक्स्ट है, महापाषाण काल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें देखते हैं कौन सा कथन सही है। आ, हाँ, इसमें इनका इन इन्होंने एक सेकंड छोटा कर लें, हाँ, इन्होंने लोगों को सावधानी पूर्वक व्यवस्थित किया था, था। नहीं, ये तो गलत है, सावधानी पूर्वक व्यवस्थित कहाँ कर पाएंगे उस टाइम पे। इनका प्रयोग कब्रगाहों को चिन्हित करने के लिए किया जाता है, बिल्कुल सही है। कब्रगाह आप जानती हैं, महापाषाण ये अपने पाषाण के कब्रगाहों के लिए ही विख्यात है। दूसरा है, महापाषाणिक कब्रों में लोहे के उपकरण प्राप्त हुए हैं, तो अब इसको भी सही माना जाने लगा है। ध्यान रखिएगा, पहले नहीं मानते थे कि लोहे का आविष्कार आविष्कार जो है या लोहे का खोज जो है वो, वो उत्तर वैदिक काल से पहले माना जाता है, ले, लेकिन अब मानने लगे हैं। अब जो है महापाषाण काल में भी लोग मानते हैं कि ऐसे अवशेष मिलते हैं, ठीक है। तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, बी और सी दोनों सही है। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस वेद में ब्यास और सतलज नदियों के साथ ऋषि विश्वामित्र के संवाद का उल्लेख मिलता है? तो विश्वामित्र जो है इनके संवाद का उल्लेख सर्वप्रथम जानते ही हैं, विश्वामित्र ने सातवां, ये सब आप जानते ही हैं। तो ये किससे संबंधित है? ऋग्वेद से ही संबंधित है। तो सबसे प्राचीन वेद जो है ये ऋग्वेद ही है, तो इसका आंसर भी ऋग्वेद है और सबसे प्राचीन वेद भी ऋग्वेद है। और पढ़ने इसको इसको पढ़ने वाले को क्या कहते हैं? इसको पढ़ने वाले को होत्री कहते हैं, ये भी आप जानते हैं। सामवेद के बारे में देख लें तो भारतीय संगीत का जनक कहते हैं और इसके पढ़ने वाले या इसके उच्चारणकर्ता को उद्रात कहते हैं, जानते ही हैं उद्रात। यजुर्वेद की बात करें तो यज्ञों के नियम विधि विधान का वर्णन जो है वो यजुर्वेद में मिलता है, ठीक है। और इसके उद्गाता को क्या कहते हैं? तो इसके उद्गाता को अध्वर्यु कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे, वर्ण व्यवस्था का उल्लेख निम्नलिखित में से किस वेद में मिलता है? तो वर्ण व्यवस्था का उल्लेख जो है ना वो सर्वप्रथम देखिए चतुष्वर्ण समाज की स्थापना का उल्लेख कहाँ मिलता है? ऋग्वेद में, दसवें मंडल में, ऋग्वेद के दसवें मंडल में। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऋग्वेद, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ठीक है। बाकी तो सब आपको बता ही दिए हैं कि सामवेद क्या है, गाई जा सकने वाली ऋचाओं का संकलन सामवेद है, ठीक है। और गद्य और पद्य दोनों का यजुर्वेद है, जानते ही हैं आप। अब देखिए पुष्यमित्र शुंग ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर अश्वमेघ यज्ञ क्रिया था? तो काशी और कौशाम्बी से तो इनका जो है यज्ञ से तो कोई संबंध था ही नहीं, आप जानते ही हैं। इनका संबंध जो था वो जगत ग्राम से था। कहां से था? जगत ग्राम से था। और ये पुष्यमित्र शुंग ने ही शुंग वंश की स्थापना की थी। और आप कमेंट करके बताएंगे कि शुंग ने, मतलब पुष्यमित्र शुंग ने किसका वध किया था? जयद्रथ का वध किया था क्या, या किसी का किया था? आप कमेंट करके बताइए। और जागृत ग्राम आप जानते हैं कहाँ पे है? तो जागृत ग्राम जो है वो वर्तमान देहरादून में स्थित है, ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा नाम शतपथ ब्राह्मण में रुद्र से जुड़ा है? तो रुद्र से कौन जुड़ा है तो जानते ही हैं आप। इसमें जो है ऑप्शन आप ए मत लगा दीजिएगा, केवल पशुपति नहीं है, क्योंकि रुद्र को ही, पशुपति को ही सर्व और बहिक भी कहते हैं, ठीक है। तो पशुपति, सर्व और बहिक तीनों एक ही चीज है और शतपथ ब्राह्मण में इन्हीं को रुद्र के रूप में इंगित किया गया है। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन डी सही हो जाएगा, एक से अधिक। नेक्स्ट है, नीति आयोग का नया मुख्य कार्यकारी किसे नियुक्त किया गया है? तो बी आर सुब्रमण्यम को, ऑप्शन सी सही है, बी आर सुब्रमण्यम को नीति आयोग का नया कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है कि पुस्तक हर्ष चरित्र के लेखक कौन है? तो हर्ष चरित्र के लेखक कौन है? तो उसके लेखक हैं वाण भट्ट। कौन है? वाण भट्ट। और अब देखें वाणभट्ट जो है ये किसके दरबारी थे? तो ये भी ध्यान लीजिए, जरूरी है। हर्ष के दरबारी थे। किसके? हर्ष के दरबार में कवि थे ये। और इन्होंने कादंबरी की भी रचना की है। किसकी? कादंबरी की भी रचना की है। और हर्षवर्धन के बारे में देख, अच्छा इसका उत्तर तो बाणभट्ट हो गया। बाणभट्ट के बारे में कुछ अतिरिक्त जानकारी अभी आपने ले ली। अब हर्षवर्धन के बारे में देख लीजिए। हर्षवन, हर्षवर्धन जो है वो पुष्यभूति वंश से संबंधित था, ठीक है, पुष्यभूति वंश से संबंधित है। और इसने शिलादित्य की उपाधि ली थी। किसकी उपाधि ली थी? शिलादित्य की उपाधि ली थी। अश्वघोष के बारे में देख लीजिए। अश्वघोष ने बुद्ध चरित्र की रचना की थी। किसकी रचना की? बुद्ध के चरित्र की रचना की। और बौद्ध महाकवि व दार्शनिक के रूप में ये जाने जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए किस आयोग का गठन किया गया था? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए हंटर कमीशन का गठन किया गया था। ध्यान रखिएगा, हंटर आयोग का स्थापना किया गया था। और यहीं से यह इंपॉर्टेंट हो जाता है यह जानना कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था। तो 13 अप्रैल 1919 को, 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था।
अब साइमन कमीशन की बात कर लें तो साइमन कमीशन ये कब आया? सबसे पहले 1927 में गठन हुआ इसका। और साइमन की अध्यक्षता किसने की थी? इस कमीशन की तो साइमन ने की थी, तो सिंपल सी बात है। और 1919 के जो अधिनियम था उसी की समीक्षा के लिए साइमन कमीशन का गठन किया गया था। बहुत बार पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। मूडीमैन कमीशन मतलब मूडीमैन आयोग जो है ये किससे संबंधित है? ये बहुत बार पूछा गया, ध्यान रखिएगा। भारतीय नेताओं की मांग से संबंधित था मूडीमैन कमीशन, भारतीय नेताओं की मांग से संबंधित था। 1924 में इसका गठन हुआ था। कब? 1924 में मूडीमैन कमीशन का गठन हुआ था। रैले कमीशन, रैले कमीशन 1902 में आया था, ध्यान रखिएगा। किसमें आया था? 1902 में आया था और ये शिक्षा से संबंधित था, ठीक है। सारे अब कमीशन वगैरह याद रखिएगा। अब जिस पैटर्न पे पहले यूपीएससी प्रश्न पूछा करता था उस पैटर्न पे बीपीएससी अब चलेगा, तो इसलिए ध्यान रखिएगा, ये सब चीजें इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन काकोरी ट्रेन एक्शन से संबंधित नहीं है? तो काकोरी एक्शन ट्रेन से अशफाक उल्ला खां नहीं है संबंधित, बाकी सब संबंधित हैं। निम्नलिखित में से कौन सा गांधी इरविन समझौते का भाग नहीं था? तो गांधी इरविन समझौते का भाग क्या नहीं था? हिंसा के लिए आरोपित कैदियों की रिहाई, ये नहीं था। बाकी सविनय अवज्ञा आंदोलन में शामिल कैदियों की रिहाई, नमक कर को समाप्त करना, ये सब था, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे, ऋग्वैदिक समाज के संदर्भ में, ऋग्वैदिक समाज के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चलिए करते हैं विचार। महिलाओं को यज्ञ में आहुति देने की अनुमति नहीं थी, ये गलत है, बिल्कुल गलत है, क्योंकि महिला और पुरुष ऋग्वैदिक समाज में एकदम बराबर थे और एकदम जब बराबर थे तो दोनों को जो है आहूत करने की सहमति थी या अनुमति थी, तो ऑप्शन ए गलत हो जाएगा। यहाँ पे अधिक पुत्रों का होना वरदान माना जाता, ये तो आज भी मानते हैं, आज भी पुत, अधिक पुत्र या पुत्र होने की कामना करते हैं, तो उस समय भी करते थे, ये दूसरा सही है। बाल विवाह का प्रचलन था, ये गलत है, बाल विवाह का प्रचलन उस समय नहीं था, ये बाद में हुआ है। तो केवल और केवल दो सही है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट, और आज की श्रृंखला का अंतिम प्रश्न है, चोल शिलालेखों के अनुसार पल्ली पंचदम किससे संबंधित है? तो ये जो है इसका संबंध किससे है? तो इसका संबंध है जैन संस्थाओं को दान में दी गई भूमि। किससे? जैन संस्थाओं को दान में दी गई भूमि। अब देखिए, जो मंदिरों को दान देते थे उसको चोल काल में देवदान कहते थे। क्या कहते थे? देवदान। और जो गैर ब्राह्मण थे, जो गैर ब्राह्मण कृषक स्वामियों की भूमि थी, उनको कहते थे वेल्लन वेगाई। क्या कहते थे? वेल्लन वेगाई। और जैन संस्थाओं को दान में दी गई है तो पश्चिम पल्ली चंदम दिया ही है। और विद्यालय के रख रखाव के लिए जो भूमि प्रदान की जाती थी उसको साला भोग कहते थे। क्या कहते थे? साला भोग। तो चलिए फ्रेंड्स, ये आपका एक आपका क्या यूँ समझिए मेरा एक टेस्ट था। अगर आपको अच्छा लगा, आप चाहते हैं कि इसी तरीके की वीडियो आपको कराई जाए, पूरे डेढ़ सौ प्रश्नों की श्रृंखला कराई जाए और अतिरिक्त फैक्ट्स आपको जानकारी दी जाए या न दी जाए, ये हमें कमेंट करके बताएं। अगर आपको ये सीरीज अच्छी लगी तो ये सीरीज कंटिन्यू की जाएगी। अगर आपको सीरीज अच्छी नहीं लगी है तो आप हमें बिल्कुल डिसलाइक कर सकते हैं वीडियो और हमें कमेंट में बता सकते हैं कि ये सीरीज में क्या कमी थी, ताकि हम दूर करके फिर से आपके पास आ सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में।